आप न्यू मेहंदी आर्टिस्ट हैं, आपके पास पैसे नहीं है बिल्कुल भी सीखने के लिए, आपको पता नहीं है कि आपको कहाँ से क्या स्टार्ट करना है, कैसे प्रैक्टिस करनी है। तो फ्रेंड्स मैं आज आप लोगों को यही बताऊँगी। Hello friends, welcome to my channel Henna art. तो आज का जो हमारा वीडियो है वो स्पेशली उन बिगनर्स के लिए, उन न्यू मेहंदी आर्टिस्ट के लिए है जो किसी भी रीज़न की वजह से, कोई फाइनेंशियल इश्यूज़ की वजह से या फैमिली इशू की वजह से कहीं जा नहीं सकते या पेड क्लासेस नहीं ले सकते। तो वो क्या करते हैं, वो लोग उन्हें सीखने का शौक़ है, उनमें टैलेंट है, वो फ़ोन से, कोई कोई चैनल से, कोई यूट्यूब चैनल या कोई इंस्टाग्राम से वो लोग सीखते हैं। बट ऐसा ऐसे सीखने से उनको क्या होता है, उनको जो परफेक्ट गाइडेंस होती है, वो डीप नॉलेज होती है, वो नहीं मिलती। उन्हें ये नहीं पता होता हमें कहाँ से शुरू करना है, क्या चीज़ें पहले करनी है। तो मैं आज आप लोगों को वही स्टेप्स में बताने वाली हूँ, मैं आप लोगों को वही चीज़ सिखाऊंगी कि आपको कहाँ से कैसे शुरुआत करनी है। फ्रेंड्स ये चीज़ मैटर नहीं करता कि आप लोग कहाँ से सीख रहे हैं, कौन से चैनल से, कौन से आर्टिस्ट से, जिसका आप लोगों को अच्छा लगता है, जिसका आपको समझ आता है, आप उससे सीखिए। बस मैं आप लोगों को तरीका बताऊंगी कि आपको कैसे कौन से स्टेप्स को फॉलो करके मेहंदी को सीखना है, क्या चीज़ें पहले करनी है, कौन सी चीज़ों को पहले बनाना है, ड्रॉ करना सीखना है, समझना है। तो ये एलिमेंट्स जो है इन्हें हम किस तरह से लेते हैं, जिस तरह से हम इंग्लिश लैंग्वेज में अल्फ़ाबेट्स को लेते हैं ना, उन्हें सीखते हैं पहले, उसके बाद हम वर्ड्स वगैरह सीखते हैं। तो ये एलिमेंट्स भी इसी तरह से हैं। और ये जो है ये लाइफ टाइम आप कितनी भी एडवांस मेहंदी सीखेंगे, कुछ भी सीखेंगे, ये लास्ट तक आपके साथ देंगे, ये लास्ट तक काम आएंगे और ये आपको सीखने ही सीखने हैं। बट अभी मैं इनको बस इतना ही कहूँगी कि आप इन्हें नोट डाउन कर कर रख लें या स्क्रीनशॉट लेकर रख लें। उसके बाद जो आगे करना है मैं आपको बताती हूँ किस तरह से आपको शुरू करना है। तो अब हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें लाइंस की प्रैक्टिस करनी है। हमें हर तरह से हर डायरेक्शन में लाइन की प्रैक्टिस करनी है और बहुत पेशेंस के साथ, बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी। फ्रेंड्स आप लोग जानते हैं कि लाइन और फ्रील मेहंदी का बैकबोन है, तो आपको बिल्कुल लाइन में बिल्कुल मास्टर हो जाना है, बिल्कुल अच्छे से लाइन की प्रैक्टिस करनी है, हर डायरेक्शन में, हर तरह से, हर तरह की लाइन की प्रैक्टिस करनी है और बहुत अच्छे से लाइन को टाइम देना है। लाइन की प्रैक्टिस करने के बाद देन हमें फीलिंग की प्रैक्टिस करनी है, बेसिक फीलिंग्स की प्रैक्टिस करनी है, चेक्स की प्रैक्टिस करनी है, फिर उसके बाद हमें फ्लावर्स और पेटल्स की प्रैक्टिस करनी है। फ्लावर्स और पेटल्स की प्रैक्टिस करने के बाद हमें बेल्ट्स एंड बॉर्डर की प्रैक्टिस करनी है, फिर शेप्स की प्रैक्टिस करनी है और उन शेप्स की फिलिंग की प्रैक्टिस करनी है। इन सब चीज़ों के बाद हमें शेडिंग की प्रैक्टिस करनी है, स्ट्रोक शेडिंग और जो नॉर्मल शेडिंग सारी जितनी भी होती हैं शेडिंग्स की हमें एक साथ ही प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद ये सारी जो है ये बेसिक चीज़ें हैं फ्रेंड्स। इन बेसिक चीज़ों में आप जब बिल्कुल अच्छे से मास्टर हो जाओ, बिल्कुल परफेक्ट हो जाओ, इन सब की प्रैक्टिस करने के बाद फिर इन सब चीज़ों को कंबाइन करके हमें डिज़ाइन की प्रैक्टिस करनी है। देन उसके बाद हमें एडवांस पर जाना है, डायरेक्टली एडवांस पर नहीं जाना। उसके बाद आगे बढ़ो, एडवांस चेक सीखने हैं। एडवांस चेक सीखने के बाद डिफरेंट डिफरेंट पिकॉक्स की प्रैक्टिस करनी है, एलिफेंट सीखने हैं, ब्राइडल हीरो एलिमेंट्स है ये आप जानते ही होंगे, एलिफेंट्स, पिकॉक्स वगैरह। उसके बाद आपको डिफरेंट पैटर्न सीखने हैं, ट्रेडिशनल पैटर्न सीखने हैं, अरबिक, ब्राइडल, फ्लोरल, ये सब सीखने के बाद डिफरेंट फेसेस की प्रैक्टिस करनी है। डायरेक्टली फिगर पर नहीं जाना है, पहले फेसेस की प्रैक्टिस करनी है, फ्रंट फेस, साइड फेस और थ्री फोर फेस। उसके बाद आपको फिगर्स की प्रैक्टिस करनी है, फिगर्स के बाद आपको ब्राइडल हैंड्स की प्रैक्टिस करनी है। अब ब्राइडल हैंड्स के बाद आपको जो भी आपने कुछ सीखा है सब चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से कवर अप करना है और बहुत अच्छे से उसकी प्रैक्टिस करनी है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा। और फ्रेंड्स बहुत जल्द हमारा जो बेसिक टू एडवांस क्लास है वो स्टार्ट होने वाला है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है। जो भी आज मैंने आपको वीडियो में बताया है वो उस क्लास में हम वो सब कुछ कवर करने वाले हैं।